हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का। गाइस गुड मॉर्निंग, उम्मीद करती हूँ आप सबका दिन अच्छा जाए। तो आज की रीडिंग इस टॉपिक पर है कि आपके सीक्रेट एडमायरर कौन है, कौन है वो पर्सन जो कि आपको चोरी छिपे देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, जो आपके प्रशंसक है, आपको पसंद करते हैं, आपको लाइक करते हैं, या आपको लाइक से ज़्यादा करते हैं, यानी कि लव करते हैं, पर सीक्रेटली। ओके, उन्होंने आपको अभी तक बताया नहीं है। हो सकता है आप उनको जानते हो, नहीं जानते हो। तो चलिए देखते हैं कौन है वो पर्सन जो आपके सीक्रेट एडमायरर हैं। ओके, मैं यहाँ पर कुछ क्वालिटीज़ बताऊंगी, कुछ उनके बारे में बताऊंगी जिनसे आप उनके बारे में जान सको कि वो पर्सन कौन है, उनको जानते हो, नहीं जानते हो, वो पर्सन कैसे हैं, उनका बिहेवियर कैसा है, इंटेंशन क्या है आपके लिए, क्या सोचते हैं आपके बारे में, आपकी कौन सी क्वालिटीज़ उनको आपकी ओर अट्रैक्ट करती है, क्या क्या वो आपको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं रोमांटिक वे में, या आपके काम की वजह से वो आपको एडमायर करते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं। यह एक कलेक्टिव timeless जनरल रीडिंग है, आपसे रेजोनेट कर भी सकता है, नहीं भी करे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कौन है आपके सीक्रेट एडमायर एडमायरर, कौन है वो पर्सन जो कि आपको पसंद करते हैं, कौन है आपके secret admirer. Guys all signs reading है, साइंस पर फिक्स नहीं होना है आपको। कौन है आपके सीक्रेट एडमायरर, क्या आप उनको जानते हो? Okay, wheel of fortune, two of wands, all signs reading है गाइस। तो मुझे ऐसा लग रहा है ये पर्सन ना कोई और कंट्री के हैं, स्टेट के हैं, ये पर्सन वहाँ के बिल्कुल भी नहीं है जहाँ पर आप हो। ओके, हो सकता है कि आप इंटरनेट पर कुछ कर रहे हो जिसको ये पर्सन देख रहे हैं। ओके, ये आपके एडमायर हैं, सीक्रेटली आपको एडमायर करते हैं, आपके प्रशंसक हैं, आपको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। ओके, पर ये पर्सन किसी और कंट्री के हैं, जहाँ पर आप हो वहाँ के तो नहीं हैं। ओके, मुझे ऐसा लग रहा है कि पर्सन काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं या अच्छे पोजीशन में हैं, बॉसी नेचर के हो सकते हैं। और इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप में क्या क्वालिटीज़ है जिससे ये पर्सन आपकी ओर एडमायर, आपकी ओर अट्रैक्ट हो रहे हैं। ओके, वैसे ये आपके एडमायर है, जो भी आप करते हो इनको बहुत पसंद है। ओके, अगर आप फीमेल हो, मेल हो, जो भी हो, अगर आप इंटरनेट पर कुछ कर रहे हो, ओके, अगर आपका कुछ चैनल है, आप कुछ करते हो, तो गाइस ये पर्सन वहाँ पर आपको देख रहे हैं। ओके, जो भी आप पोस्ट करते हो, पिक्चर अपलोड करते हो, जहाँ पर भी आप हो सोशल मीडिया में, ओके, ये पर्सन वहाँ से आपको देख रहे हैं। और इस पर्सन को ऐसा लगता है कि किस्मत ने इस पर्सन को आपसे मिलाया है। ओके, या किस्मत से ही इस पर्सन ने आपको देखा है, आपकी ओर अट्रैक्ट हुए हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप दोनों का फ्यूचर साथ में हो सकता है। ओके, बैलेंस हो सकता है आप दोनों के बीच। आपको देखकर इनको ऐसा लगता है कि आप दोनों में सेम क्वालिटीज़ है जो ये पर्सन चाहते हैं अपने लाइफ से या अपने गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, हस्बैंड, वाइफ से होने वाले। ओके, वो सारी क्वालिटीज़ आप में हैं, इनको नज़र आती है। आप दोनों एक परफेक्ट मैच हो एक दूसरे के लिए, परफेक्ट मैच बन सकते हो, एक आइडियल कपल बन सकते हो। हो सकता है कि आपने अपने लाइफ में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है, स्ट्रगल को फेस किया है, सफ़र किया अपने लाइफ में, और इस पर्सन ने भी तब जाकर ये यहाँ पर पहुँचे हैं। जो इन्होंने मुकाम हासिल की है ना, इसके पीछे काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क है और ये पर्सन आपका हार्ड वर्क भी देख रहे हैं, जो भी आप करते हो। ओके, आपकी ओर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड है ये पर्सन, आपसे मिलना ज़रूर चाहते हैं, फेस टू फेस कम्युनिकेशन चाहते हैं, मीटिंग चाहते हैं, पर कोई कांटेक्ट इस पर्सन ने आपको अभी तक नहीं किया है, बस आपको सीक्रेटली देख रहे हैं। ओके, और मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन ने अगर कोई इनके क्लोज फ्रेंड्स हैं, फैमिली में कोई क्लोज हैं, उनसे भी इन्होंने बता रखा है कि आपको लाइक करते हैं, आपको पसंद करते हैं। इनको ऐसा फील होता है कि डेस्टिनी ने इस पर्सन को आपसे मिलाया है और आप दोनों का फ्यूचर साथ में हो सकता है, आप इनकी लाइफ को कंप्लीट कर सकते हो। ओके, इस पर्सन को आपसे हीलिंग, पॉजिटिव वाइब्स आती है। ओके, कि आप इनके फ्यूचर हस्बैंड और वाइफ बन सकते हो। ये पर्सन आपको अपने फ्यूचर हस्बैंड वाइफ के रूप में देखते हैं। ये पर्सन सिंगल है। ओके, ये पर्सन राइट नाउ सिंगल है, इनके लाइफ में कोई नहीं है, पर इस पर्सन के पास ऑप्शन है। ओके, इस पर्सन के पास ऑप्शन है, आपके पास भी ऑप्शन है, पर ये पर्सन आपको चूज करना चाहते हैं, आपको अपने फैमिली से मिलाना चाहते हैं या आपकी फैमिली से मिलना चाहते हैं और काफ़ी सारा प्लान्स बना रहे हैं कि कैसे आपसे मिलना है, कैसे आपसे बातचीत करना है, पर आपको अपनी लाइफ में ज़रूर रखना चाहते हैं। ओके, इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप ही इनके फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ हो, तभी डेस्टिनी ने इस पर्सन को आपकी ओर सेंड किया। ओके, या आपको इनके लाइफ में लाया, इस पर्सन ने आपको देखा। नहीं तो इतनी बड़ी दुनिया में सिर्फ आपसे अट्रैक्ट नहीं होते, ये पर्सन खुद ही अट्रैक्टिव हैं, इनके पास खुद ही ऑप्शन है। और चेक करते हैं कौन है ये पर्सन।
ये पर्सन मल्टी टैलेंटेड हैं। ये भी हो सकता है कि ये पर्सन एक से ज़्यादा वर्क कर रहे हैं या एक से ज़्यादा इन, इनका बिजनेस है। ओके, ऐसा कुछ हो सकता है। मल्टी टैलेंटेड, मल्टी टास्कर। और आपको भी ये पर्सन इस तरह से देखते हैं कि आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव, ब्यूटीफुल, अगर आप एक फीमेल हो डेफिनेटली आपकी खूबसूरती या जैसे भी हो आप, पता नहीं मुझे क्या आप मानते हो खुद को कि नहीं, पर ये पर्सन आपके ऊपर बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं। ओके, बहुत ज़्यादा आप ऐसे लगते हो इनको कि जो इनके लाइफ को खुशियों से भर सकता है, आप बिल्कुल वैसे हो। जो इनके लाइफ में ग्रोथ ला सकता है, खुशियों से भर सकता है, जो इनके बच्चों के मदर या फादर बन सकता है या बन सकती है, वो आप हो। सारी क्वालिटीज ये पर्सन आप में देखते हैं। एक अच्छे हस्बैंड, एक सही वाइफ या हस्बैंड बनने की सारी क्वालिटीज ये पर्सन आप में देखते हैं। Okay, healing energy, positive energy इस पर्सन को आपसे आती है और ये आपसे बेहद अट्रैक्टेड हैं। ओके, आप एक क्वीन, किंग हो इनके लिए, आपका रिस्पेक्ट करते हैं। गाइस, हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा फेमस हो या सक्सेस हासिल आपने किया है या आप सक्सेस की ओर आगे बढ़ रहे हो, ग्रोथ आपकी हो रही है, ऐसा भी हो सकता है। कुछ लोग के लिए ये भी हो सकता है कि ये जो सक्सेस आपने हासिल की है या इस पर्सन ने हासिल की है ना, उसके पीछे काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क है। ये यहाँ पर कोई एक पर्सन फाइनेंशियल इशू से, पैसों की प्रॉब्लम से गुजर रहे, फेस कर रहे हैं फाइनेंशियल इशू को। सो डोंट वरी, वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। ओके, कुछ लोग के लिए मुझे ये भी नज़र आ रही है कि कुछ ही लोगों के लिए ये आपके वो पर्सन है जिस पर्सन ने आपसे मूव ऑन किया था, आपने इनको काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा चेस किया, पर इस पर्सन ने उस वक्त आपका बिल्कुल भी नहीं सुना। और जब आप आज फेमस हो, हो चुके हो, लाइफ में आगे बढ़ चुके हो, अपने लाइफ में खुश खुश हो, हैप्पी हो, अब आपको फ़र्क नहीं पड़ता इस पर्सन से, तब ये पर्सन आपको सीक्रेटली देख रहे हैं। ओके, अब आप पहले से भी कहीं ज़्यादा ब्यूटीफुल हो चुके हो। ओके, पहले की तरह नहीं रहे। आपने इस एनर्जी से इस एनर्जी में आने के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क किया है, काफ़ी ज़्यादा सफ़र किया है, या तो इस पर्सन ने। ओके, तब जाकर आप क्वीन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में आए हो या ये पर्सन आए हैं। ये पर्सन डेफिनेटली आपको एक क्वीन या किंग की तरह देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो आप। ओके, और ये पर्सन को ये भी फील होता है कि आप में एक मदरली नेचर है। एक मदर कैसी होती हैं, काफ़ी ज़्यादा caring, loving, sweet, down to earth. आप बिल्कुल वैसे हो, काफ़ी ज़्यादा स्वीट। और चेक करते हैं इनके बारे में। चैरियट, ओके गाइस, कुछ लोग के लिए हो सकता है कि आप डाइवोर्स हो या तो ये पर्सन डाइवोर्स हैं, इसलिए इस पर्सन को आपकी ओर आने आने के लिए डिले हो रही है। ओके, अगर ये पर्सन डाइवोर्स है तो, या इस पर्सन का अभी अभी डाइवोर्स हुआ है तो ओके, अभी अभी मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, काफ़ी टाइम हो गया है। पर अगर स्पेशली ये पर्सन डाइवोर्स है तो इस पर्सन को आपके पास आने के लिए, आपको प्रपोज करने के लिए, अपना लव कन्फेस करने के लिए थोड़े से ये पर्सन डर रहे हैं, फियर में हैं। ओके, डरना नहीं कहना चाहिए मुझे यहाँ पर, थोड़े से ये पर्सन इस एनर्जी में है कि पता नहीं आपकी क्या फीलिंग्स होगी, आप क्या सोचेंगे इनके बारे में जब आपको पता चलेगा कि ये पर्सन डाइवोर्सी हैं। क्या आप इनको एक्सेप्ट करोगे? पर मुझे ऐसा लग रहा है कि उन सारी चीज़ों को या उन सारी बातों को या उन सारे निगेटिव थॉट्स को अलग करके पर्सन आपकी ओर ज़रूर आएंगे, पर ये किसी और जगह से हैं या कास्ट रिलीजन अलग है इनका, बिल्कुल डिफरेंट है ये पर्सन, या आप जैसे हो ये पर्सन बिल्कुल डिफरेंट है, अपोजिट हैं आपके। ओके, और अगर आप डाइवोर्स ही हो तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन, इस पर्सन को फ़र्क नहीं पड़ता आपके डाइवोर्सी होने से, ओके, या आपके सिंगल मदर फादर होने से, इस पर्सन को फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपको चाहते हैं, आपको चाहते हैं। यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल और क्वीन ऑफ पेंटिकल, आप दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच हो। मैंने ये आपको ऑलरेडी बता दिया, ये पर्सन इस नज़र से आपको देखते हैं, इस तरह से आपको देखते हैं, पर आपकी नज़रों में ये पर्सन अभी तक नहीं आए हैं। ओके, डेफिनेटली ये आपके सीक्रेट एडमायरर हैं। ओके, आप इस पर्सन को नहीं जानते, पर बहुत जल्दी पर्सन आएंगे आपकी लाइफ में। ओके, और मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके आने से ये पर्सन तो ऑलरेडी, ये पर्सन तो खुद फील करते हैं कि आप इनके सपनों की रानी या राजा की तरह हो, या जो इन्होंने जैसा सपना देखा था, जैसा ड्रीम्स देखा था, बिल्कुल वैसे हो। ओके, और आपको भी ये फील होगा कि कभी आपने जो यूनिवर्स से मांगा था या कभी आपने सोचा था, आपके थॉट्स में आया था कि ऐसा होना चाहिए मेरा future husband, wife, girlfriend, boyfriend, ये बिल्कुल वैसे हैं। तो आपको ऐसा फील होगा आपका कोई विश है जो कि इनके आने से पूरी हो चुकी है, पूरी हो गई है। ओके, ये पर्सन खुद ऐसा फील करते हैं कि जैसा विश इन्होंने किया था वो पूरी हो चुकी है। ओके, या आपको लव कन्फेस करने के बाद जब आप इनका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लोगे, डेफिनेटली आप करोगे क्योंकि आप दोनों परफेक्ट हो एक दूसरे के लिए। आपको इनमें कोई क्वालिटीज़ ऐसी नहीं नज़र आएगी जो आपको लगता हो कि मुझे एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। ओके, आप डेफिनेटली एक्सेप्ट करने वाले हो इनका प्रपोजल, मुझे ऐसा लग रहा है गाइस, क्योंकि ये आपके फ्यूचर हस्बैंड और वाइफ हैं, ये आपकी डेस्टिनी लिखी है। ओके, साथ में, और आप मिलकर कुछ करोगे, कुछ क्रिएट करोगे, कुछ वर्क करोगे जिसको लोग देखेंगे। ओके, आप बिजनेस मैन वुमेन हो सकते हो या तो ये पर्सन हो सकते हैं, आप दोनों ही हो सकते हो। ओके, यस, तो आप इनका प्रपोजल एक्सेप्ट करने वाले हो। जब आप इनका प्रपोजल एक्सेप्ट करोगे तब इनको ऐसा फील होगा कि इनका जो विश था वो पूरा हो चुका है। ओके, जो इन्होंने दुआओं में मांगा था आपको, या ये चाहते थे कि आप इनको एक्सेप्ट करो, इनका प्रपोजल एक्सेप्ट करो, आपने कर लिया तो इनकी विश पूरी हो गई, ऐसा कुछ। ओके, तो कुछ लोग के लिए ये पर्सन आपके पास्ट पर्सन है। ओके, जिन्होंने मूव ऑन कर लिया या आपने वहाँ पर से मूव ऑन कर लिया, जो अब आपको देख रहे हैं, आपको एडमायर कर रहे हैं, आपकी ओर अट्रैक्ट हैं। ओके, और कुछ लोग के लिए आपने इनके साथ कुछ वर्क तो किया है पर रोमांटिक वे में आप इस पर्सन को नहीं जानते, या कभी इस पर्सन ने कन्फेस नहीं किया, कभी बताया नहीं कभी, या मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपको हमेशा देखते रहते हैं पर आपकी नज़र में नहीं आए हैं अब तक। ओके, पर बहुत जल्द ये पर्सन आपको अपना लव कन्फेस करेंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। डायरेक्ट मिलने को आएंगे, कॉल वॉल पर या नेट से, चैट से बातचीत नहीं हो रही है, यहाँ पर फेस टू फेस मीटिंग होगी। या मुझे बहुत सारे लोगों के लिए लग रहा है कि ये पर्सन डायरेक्ट आपको प्रपोज करने वाले हैं। रीडिंग में तो यही आई है, पता नहीं किसकी है, पर बहुत ज़्यादा ओ माय गॉड, काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी है, काफ़ी पॉजिटिव रीडिंग है। क्लेम ज़रूर कीजिएगा। ओके, ये कार्ड्स मुझे अट्रैक्ट कर रहे हैं, king of pentacle, queen of pentacle, perfect match. कुछ लोग लिए ये पर्सन, आप इस पर्सन को जानते हो स्कूल टाइम से, कॉलेज टाइम से या वर्क प्लेस से, आप इनको जानते हो। ओके, कुछ लोग लिए ये आपके पास्ट पर्सन है जो कि आपको एडमायर कर रहे हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल और गुड लुकिंग है। ओके, जो भी पर्सन है और आपकी ओर भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं, आप भी इनकी ओर अट्रैक्ट होंगे ही क्योंकि ये पर्सन आपके परफेक्ट मैच है।
जब आप इनको जान लोगे, देख लोगे, आपकी मीटिंग होगी, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इनसे अट्रैक्ट हुए बिना नहीं रह पाओगे। ओके, डेस्टिनी आप दोनों को साथ मिला रही है। हो सकता है कि आपने काफ़ी ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन को फेस किया है, तो ये उसका रिवॉर्ड है या गिफ्ट है यूनिवर्स की तरफ से आपके डेस्टाइंड पार्टनर। ओके, आपके जैसे पर्सन, जैसे आप हो, down to earth, motherly nature, sweet, caring, loving, loyal, ये बिल्कुल वैसे हैं। <clears throat> ओके, ये वैसे तो बिल्कुल भी नहीं है कि एक बार इन्होंने कमिट किया आपको, कमिटमेंट दिया आपको और निकल लिए, बीच राह में छोड़ दिया, ये नहीं है गाइस। पता नहीं किसकी है, पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रीडिंग है। प्लीज़ क्लेम दिस, क्लेम करें इसको। तो ये है आपकी रीडिंग। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।